नमस्कार, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी कि आपके मासिक चक्र का आपकी Infertility से क्या रिलेशन होता है। अगर किसी भी महिला को नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, मतलब उसके हर महीने पीरियड्स टाइम से आते हैं, इसका ये मतलब होता है कि उसके अंदर जो एग का डेवलपमेंट है वो प्रॉपर हो रहा है। पीरियड के दूसरे दिन से वो डेवलपमेंट स्टार्ट होता है और 13 टू 14 डे पर अंडा बड़ा होकर फूट जाता है, जिसको हम ओव्यूलेशन की प्रक्रिया कहते हैं। और अगर आपका ओव्यूलेशन टाइम से हो रहा है तो ओव्यूलेशन के 14 डे आपका मेंसेस आ जाएगा। तो यानी कि नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल ये शो करता है कि आपके अंदर जो एग बनने की और फूटने की प्रक्रिया, जो कि प्रेगनेंसी लगाने के लिए बहुत ज़रूरी है, वो नॉर्मल हो रहा है। पीरियड्स का एक हफ़्ता पहले आना या एक हफ़्ता बाद में आना ये भी नॉर्मल माना जाता है। लेकिन अगर आपका पीरियड बहुत ज़्यादा पहले हो रहा है, यानी 21 डेज़ के पहले आ जा रहा है, या आपका पीरियड बहुत ओवरड्यू हो रहा है, यानी 30-35 डेज़ के बाद भी आपके मेंसेस डिले हो रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं कोई एबनॉर्मलिटी या मेडिकल कंडीशन को इंडिकेट करती है और ये बताती है कि आपका एग या तो प्रॉपर डेवलप नहीं कर रहा या ओव्यूलेशन का प्रोसेस नहीं हो रहा, और ऐसे कंडीशन में आपको प्रेगनेंसी लगने में या कंसीव होने में दिक्कत हो सकती है। अगर आपका मेंसेस जल्दी या डिले हो रहा है तो आपको बहुत सारे मेडिकल कंडीशंस हो सकते हैं, जैसे कि पीसीओडी की प्रॉब्लम हो सकती है, थायराइड एबनॉर्मल हो सकता है, प्रोलैक्टिन बढ़ा हुआ हो सकता है, स्ट्रेस या आपका डाइट अच्छा नहीं हो तो आपका जो हाइपोथैलेमिक पिट्यूटरी एक्सिस है, जो आपका एंडोक्राइन सिस्टम है, वो डिस्टर्ब हो जाता है, जिससे आपका पीरियड डिले हो जाता है। तो ऐसे सारे ही अगर आपको ये सिम्टम्स हैं, अगर आपके पीरियड्स एबनॉर्मल हैं, तो इस चीज़ को प्लीज़ निगलेक्ट नहीं करें और आप जल्दी से जल्दी अपने Fertility डॉक्टर से इस चीज़ को कंसल्ट करें ताकि आप सही समय पे इलाज कराएं और आप भी कंसीव कर सकें। धन्यवाद।